उत्र परदेश के जनपत्फी रोजाबाद के थाना उत्र के शेत्र मुहला टापा कल्ला में गनीश पूत्र भीकम सिंग ने ग्रेकलिश चलते फांसी लगा कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली जिहां बताया जा रहा है कि मृतक गनेश शराब पीने का आदी था और सुभा अपनी पत्नी से जगड कर कहीं चला गया था तभी उसकी पत्नी पास में रहने वाली बहन के पास चली गई थी देराद गनेश घर वापिस आया तो पत्नी को घर ना पाकर गले में पासी का फंदा लगा कर आतम हत्या कर ली जब सुभा के समय लोगों ने घर आकर देखा तो गनेश फंदे पर जोल रहा था जिसके सुषणा आसपास के लोगों ने पुलिस को दी लिए जिए आं सुषणा के बाद पुलिस ने मोके पर पहुँची शवका फंदे से नीचे उतारा पुलिस ने शर्व को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेजा है फिलाल पुलिस मामले की जांच कर रही है पारसर जी कौन सा बाड है यह पाड नमबर आठ है टापा कुला किस तरी की घटना हुई है आपर जाप है पत्पत्नी सराप पी के उसने पत्नी सराण गड़ा गिया और पत्नी जब अपने बेहन है उसकी सपास में वहाँ पाड चलीगी तो उसने फासी लगा लेगी क्या नाम ता है इसका गड़ने इस कितनी उमर होगे इसले करेंगा नहीं पैति शत्रीज होगे जबीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट अल ज्योती गार्डन वोल्ड-क्लास इसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें घंडेवादी